नमस्कार दोस्तों, उत्तर प्रदेश में पिछले 24 घंटे के दौरान बारिश से जुड़ी घटनाओं में 19 लोगों की मौत हो गई है। जी हां, लगातार बारिश ने सामान्य जनजीवन पर प्रतिकूल प्रभाव डाला। खासकर राज्य के कुछ जिलों में स्कूल दिन भर के लिए बंद कर दिए गए। राहत आयुक्त कार्यालय के एक अधिकारी के मुताबिक पिछले 24 घंटे में भारी बारिश और डूबने से संबंधित घटनाओं में हरदोई में चार, कन्नौज में दो और देवरिया, कानपुर शहर, रामपुर, संभल और उन्नाव में एक एक व्यक्ति की मौत हो गई। पिछले 24 घंटे में प्रदेश के 22 जिलों मुरादाबाद, संभल, कन्नौज, रामपुर, हाथरस, बाराबंकी, कासगंज, बिजनौर, अमरोहा, बहराइच, लखनऊ, बदायूं, मैनपुरी, हरदोई, फिरोजाबाद, बरेली, शाहजहांपुर, कानपुर, सीतापुर, फर्रुखाबाद, लखीमपुर खीरी और फतेहपुर में 40 मिलीमीटर से ज्यादा बारिश हुई है। मौसम विभाग के पूर्वानुमान के अनुसार पूर्वी उत्तर प्रदेश में 14 सितंबर तक भारी बारिश होने की संभावना है, जबकि 17 तारीख तक हल्की बारिश जारी रहेगी। अधिकारी ने कहा कि राज्य के पश्चिमी क्षेत्र में भी 17 तारीख तक बारिश और बौछारें पड़ने की संभावना है। 15 सितंबर तक राज्य में बिजली गिरने का भी अलर्ट जारी किया गया है। रेलवे के एक अधिकारी के मुताबिक बाराबंकी में रेलवे ट्रैक पर पानी आ जाने से कई ट्रेनें की आवाजाही भी प्रभावित हुई है। अधिकारियों के आदेश पर स्कूल बंद है। लखनऊ में जिलाधिकारी सूर्यपाल गंगवार ने मौसम विभाग द्वारा जारी की गई बिजली कड़कने के साथ भारी वर्षा की चेतावनी के दृष्टिकोण से सोमवार को बारहवीं तक के स्कूलों को बंद करने के आदेश दिए और लोगों को अनावश्यक रूप से बाहर ना निकलने की सलाह भी दी। लखनऊ में सभी जिला स्तरीय अधिकारी क्षेत्र में हैं और बारिश से होने वाली समस्याओं का जायजा ले रहे हैं। जिलाधिकारी ने कहा है कि राज्य के राजधानी के कई हिस्सों में जल जमाव से उत्पन्न होने वाली समस्या पर तत्काल ध्यान दिया जा रहा है। बहरहाल इस खबर में बस इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए cliQ India.